Corona vaccine से जुड़े हुए 10 अपडेट सबके साथ ये वीडियो में शेयर करूंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखें। नए हो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और साथ ही दबा दो बेल के आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। पहले अपडेट की तरफ चलते हैं जो जुड़ा हुआ है सीरम इंस्टीट्यूट इंडिया के साथ। तो सीरम इंस्टीट्यूट इंडिया शायद से जो है वो कोविशील्ड को कमर्शलाइज करने के लिए government को एप्लीकेशन दे सकती है। अगर ऐसा होता है तो ये एक बेस्ट चीज़ होगी अभी के लिए, क्योंकि अभी क्या है कि Serum Institute India and other जो है भारत बायोटेक वो वैक्सीन दे रही है डायरेक्टली government ऑफ इंडिया को, और वो रूल कर रहे हैं कि भाई 65 प्लस को देना है, अब 45 प्लस को देना है, अब 45 को देना है। तो ये रूल्स की वजह से क्या हो रहा है कि लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल को वैक्सीन जो है वो मिल पा रही है और उसकी मैक्सिमम प्राइस रखी गई है 250 रुपीज़। तो सीरम इंस्टीट्यूट इंडिया और अदर कंपनीज जो है भारत बायोटेक वो हार्डली प्रॉफिट जो है वो बना पा रहे हैं। अगर ये ऐसा हो जाता है, कमर्शलाइज करने का लाइसेंस मिलता है, तो शायद से यही वैक्सीन जो है वो प्राइवेट सेक्टर में थाउजेंड रुपीज़ या फिर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पर डोज जो है वो मिल सकती है। फ्रैंकली अगर बात करें तो इंडिया में काफ़ी लोग इसे भी अफोर्ड कर सकते हैं। तो मतलब एक government के रास्ते से लोगों को फ्री में वैक्सीन मिल रही है और कमर्शलाइज होती है तो लोगों को वैक्सीन मिलेगी, तो ज़्यादा लोगों को अल्टीमेटली वैक्सीन मिलेगी, कंपनीज भी प्रॉफिट कमाएगी और अच्छी तरीके से कोरोना पेंडेमिक पे कंट्रोल भी आ पाएगा। ऐसा मेरा सोचना है, आपका क्या सोचना है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइए। आगे बढ़ते सेकंड अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है दिल्ली के साथ। तो सेंट्रल government जो है वो दिल्ली से खुश नहीं है। क्यों? क्योंकि दिल्ली की कुछ हॉस्पिटल्स में ऐसा हो रहा है जहाँ पे 45 से कम लोगों को वैक्सीन जो है वो दी जा रही है। तो ऐसे में सेंट्रल government ने दिल्ली government को जो है वो एक लेटर लिखा हुआ, कहा हुआ है कि ऐसी हॉस्पिटल्स के अगेंस्ट आप नोटिस इश्यू कीजिए। तो इस पे आपका क्या मानना है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइए। अब काफ़ी मतलब रूल्स तो है ठीक है, लेकिन काफ़ी उसमें छूट छाट भी है। लाइक अगर कोई कंपनी है तो अपने एम्प्लॉयज़ को वैक्सीन दे सकती है, 45 से कम है तो भी चलता है। तो उसमें मैं अगर बात करूँ तो मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ तो मैं वैक्सीन नहीं ले सकता। अगर मैं कोई कंपनी में होता, बड़ी कंपनी में, तो शायद से मुझे वैक्सीन मिल जाती। तो ये तो ऑलरेडी गलत हो ही रहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है नो प्रोविज़न के साथ। यहाँ पे अगर आप इंडिया में वैक्सीन को लेते हो और अगर कोई साइड इफ़ेक्ट होता है, कोई एडवर्स इवेंट होता है, तो कंपेंसेट करने के लिए कोई भी प्रोविज़न जो है वो नहीं बनाया गया है। काफ़ी डेथ जो है वो हुई है और कोई भी रीज़न जो है वो बाहर नहीं दिखाया गया है। उसके पीछे क्या रीज़न है नहीं पता है। मैं जहाँ पे रहता हूँ वहाँ पे भी कुछ एडवर्स इवेंट्स रिपोर्ट हुए हैं, लेकिन वो इंडिया में जो है इसे स्पेशली हाईलाइट नहीं किया जा रहा है। ऐसा क्यों, इसके पीछे कुछ भी आइडिया किसी को भी नहीं है। लेकिन ये प्रोविज़न डेफिनेटली होना चाहिए कि अगर होता है तो एटलीस्ट ये कंपेंसेट government ऑफ इंडिया करेगी।
आगे बढ़ते नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ अगेन दिल्ली के साथ। दिल्ली जो है अब कुछ वैक्सीन सेंटर्स को 24 आवर्स ओपन करने वाली है। वन थर्ड वैक्सीन सेंटर्स जो है वो अब 9 पीएम से 9 एएम तक काम करेंगे, मतलब और कुछ जो है वो मतलब 9 एएम से 9 पीएम तो कर ही रहे हैं। मतलब अगर मान लीजिए हंड्रेड जो है वैक्सीन सेंटर्स है तो उसमें से वन थर्ड जो है वो ट्वेंटी फोर आवर्स काम करेंगे, बाकी के जो है वो nine to nine P M काम करेगी। ये काफ़ी काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है ताकि ज़्यादा लोगों को वैक्सीन जो है वो मिल पाए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है महाराष्ट्र के साथ, और ये काफ़ी अच्छा मूव मुझे लगा है। महाराष्ट्र के जो सीएम है उद्धव ठाकरे जी, उन्होंने पीएम मोदी जी को एक लेटर लिखा है जिसमें कहा है कि आप परमिशन दो 25 प्लस को वैक्सीनेट करने की। अब एक चीज़ समझने की ज़रूरत है, ये क्यों पेंडेमिक फैल रहा है। एक सिंपल चीज़ समझने की कोशिश करते हैं कि आज लोग जॉब जा रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, मास्क पहन भी रहे हैं, कुछ नहीं भी पहन रहे हैं, लेकिन जो मेजर ग्रुप है काम कर रहा है वो यंग एडल्ट्स है, 25 से लेके 45 के बीच में जो जॉब्स कर रहे हैं। कोई एक बंदा वहाँ पे पॉजिटिव हो रहा है तो वो भी पॉजिटिव हो रहा है। तो मेन ग्रुप जो टारगेट करने वाला है वो 25 टू 45 है, जिसकी मदद से ही ये ओवरऑल केसेस जो है वो कंट्रोल में आ पाएंगे, क्योंकि वो जॉब्स पे जा रहे हैं, वो अपना काम कर रहे हैं, उनके थ्रू लोगों को इन्फेक्शन हो रहा है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और मुझे सच में ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव लगा है। और मेरे ख्याल से 25 नहीं, ओपन ही कर देना चाहिए वैक्सीन ग्रुप को, जिसे भी लेनी है वो ले सकता है, पैसे दे के फ्री में, वो ऑप्शन है, लेकिन ओपन सबके लिए होना चाहिए, तभी जाके ये सिचुएशन कंट्रोल में आएगी। आगे बढ़ते नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ एंड पंजाब के साथ। तो सेंटर ने जो है वो 50 हाई लेवल टीम्स को असाइन किया है महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ एंड पंजाब को, ताकि सिचुएशन कंट्रोल में आए। महाराष्ट्र में एक दिन में 47,000 के आसपास केसेस रजिस्टर हो रहे हैं, जो काफ़ी बड़ा नंबर है। ऐसे में सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए एक हाई लेवल टीम को असाइन किया गया है। आगे बढ़ते नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है रशिया के साथ। तो रशिया में भी यूके का स्ट्रेन जो है वो डिटेक्ट हुआ है, 80 केसेस जो है वो ऐसे सामने आए हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें डेली केसेस की तो अब जो है ना ये मैक्सिमम नंबर हो चुका है। इतने केसेस इंडिया में ये पीक था तब भी नहीं आए थे, कुछ 96,000 केसेस थे। फोर्थ अप्रैल को मैं ये वीडियो जो है वो फिफ्थ नाइट को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो कल जो है वो एक लाख तीन हज़ार पाँच सौ अट्ठावन केसेस रजिस्टर हुए थे, जो काफ़ी बड़ा नंबर है। इतने केसेस जो है वो सामने नहीं आए थे पिछले, अगर मैं बात करूं तो डेढ़ साल में, क्योंकि इंडिया में अब तक की जितनी भी हिस्ट्री है इसमें ये नंबर कभी भी टच नहीं हुआ है। तो हाईएस्ट नंबर ऑफ केसेस है, कोई भी लॉकडाउन नहीं है और अब भी वैक्सीन जो है वो रेस्ट्रिक्टेड है कि अगर आप 45 प्लस हो तो ही आप वैक्सीन को ले सकते हो। तो यहाँ पे केसेस और बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, क्योंकि पहले क्या था, लोगों को डर था, ठीक है, जो वायरस था वो भी इतना पावरफुल नहीं था। अब लोगों को डर नहीं है, लोगों को जॉब्स जाना है और म्यूटेड वायरस है, यूके का स्ट्रेन है, साउथ अफ्रीका का स्ट्रेन है, ब्राज़ील का भी है और सारे इंडिया में प्रेजेंट है। तो केसेस बढ़ेंगे, सिचुएशन और ख़राब होगी अगर सभी ग्रुप्स को वैक्सीन नहीं दी गई तो। इस पर आपका क्या सोचना है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है म्यूटेंट वायरस के साथ। एक स्टडी में ऐसा पाया गया है कि साइंटिस्ट जो है वो अगर एक म्यूटेंट वायरस को डिकोड करते हैं तो तब तक तो वो म्यूटेंट अपने आप में मल्टीप्लाई हो रहा है, और ये सही बात है। एक म्यूटेंट वायरस था, अगर अब हम बात करें तो यूके का वायरस है, साउथ अफ्रीका का वायरस है, ब्राज़ील का वेरिएंट है और भी काफ़ी ज़्यादा वेरिएंट्स जो है वो बनते ही गए होंगे, सामने नहीं आ रहे हैं। लास्ट अपडेट की तरफ चलते हैं जो जुड़ा हुआ है स्पुतनिक वी के साथ। तो ये अच्छी बात है, स्पुतनिक वी का प्रोडक्शन जो है वो इंडिया में होने वाला है और कैपेसिटी जो है वो 100 मिलियन डोजेस पर ईयर की होगी। पेनेसिया बायोटेक कंपनी को जो है वो ये करार दिया गया है रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड द्वारा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि रशिया की वैक्सीन जो है वो अब इंडिया में बनेगी। अब भी ये वैक्सीन को अप्रूवल नहीं मिला है। सेक का जो एक मीटिंग था सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी का इसके ऊपर, और उस पर कोई भी अपडेट जो है वो नहीं दिया गया है। अभी इंडिया को ज़रूरत है 3rd corona vaccine की, क्योंकि अभी 45 प्लस के ग्रुप को ओपन किया गया है। अगर और ग्रुप्स को ओपन किया जाता है तो ज़्यादा डोजेस की ज़रूरत होगी और डेफिनेटली अगर ये वैक्सीन आती है तो ये अच्छी भी है, 92% एफिशिएंट भी है और सबसे बड़ी बात इंडिया को इसकी ज़रूरत भी है। आशा रखता हूँ आज का कोरोना वैक्सीन का अपडेट वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। यहाँ तक वीडियो को दिखा है तो एक लाइक का बटन तो बनता है, लाइक कर दो, वीडियो को कर दो शेयर ताकि ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच पाए। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।